हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए vlog में। और ये vlog मैं बहुत ही दिनों बाद बना रहा हूँ। ये कॉलेज चालू होने की वजह से टाइम नहीं मिल रहा था और आज मैं अपने गांव में खेतों पे आया हूँ। और ये देखिए क्या है, दिखाना ज़रा इनको। ये है नींबू। और ये एक मिनट में बैक कैमरा से दिखाता हूँ आपको। ये धान खड़े हैं पूरे खेत में, दिख ही रहा होगा। और ये पीछे नींबू का पेड़ है मेरे, इस पे बहुत सारे नींबू हैं। आज गर्मी बहुत ज़्यादा है, पसीना पसीना हो रहा है। और ये भाई साहब नींबू बटोरने में लगे हैं, तो मैं आपको बैक कैमरे से ले चलता हूँ और देखिए, एंजॉय कीजिए। ये देखिए भाई साहब, थैला भर के नींबू हैं ये। और अभी इस पे और लगे हैं, वो पता नहीं चलता, नीचे लगे हुए हैं इसलिए दिखते नहीं हैं। ये भाई साहब बटोरे जा रहे हैं, देखिए ये बटोर रहे हैं नींबू। और ये देखिए हमारा थैला भी भर गया है, अभी दूसरा थैला लाएंगे। और ये इधर भी पड़े हैं, मैं आपको पीछे से दिखाता हूँ इस पे कैसे लगे हुए हैं। ये देखिए इधर आते हैं। और ये है पेड़, ये देखने में नहीं लग रहा इस पे इतने निकल आए होंगे, क्योंकि पता नहीं ये पेड़ फैल गया है, ज़्यादा ऊंचा नहीं जा रहा। ये आम वो क्या है, ये नीम की वजह से। ये देखिए ऊपर इसको नीम ने घेर लिया है, तो इसलिए इसमें नीचे ही लगते हैं जितने भी लगे हैं। और अभी हमने काफ़ी छोड़ दिए हैं, एक किलो के समथिंग तो छोड़ दिए होंगे, क्योंकि वो छोटे भी थे और फिर गर्मी के मारे हम थक भी गए। ये देखिए <laughs> ओवरलोड हो गया। अब ये भाई साहब इधर भी और कुछ तो इसमें फंसे ही रह गए, जो हमने तोड़े थे डंडे से, वो इसमें फंसे रह गए हैं कुछ। और ये हमारी धानों की फसल खड़ी है। मौसम भी आज बहुत बेकार है गाइस, क्योंकि हवा नहीं चल रही है और बहुत ज़्यादा गर्मी हो रखी है। पता नहीं आज क्या हो रहा है। और बारिश भी इधर हो नहीं रही है, पानी भी हमको तो मोल लेना पड़ रहा है। ये देखिए इस पे नींबू बहुत ज़्यादा आते हैं। हमने पिछली साल भी काफ़ी तोड़े थे और इस साल भी ये आप देख ही रहे हैं, ये थैला भरा रखा है। और ये भाई साहब क्या लेके चल दिए, लकड़ी। क्या बताया जाए, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रखी है। तो गाइस ये छोटा सा ही vlog बनाते हैं और छुट्टी करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। तो अगले vlog में मिलते हैं। इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ मैं आपको, मैं बैक कैमरे कैमरा लेता हूँ। देखिए ये है मौसमी का पेड़, इतना ऊंचा हो गया है, लेकिन इस पर मौसमी इस साल ही आई हैं। और ये भाई साहब तोड़ने की जुगाड़ में लगे पड़े हैं। ये कहाँ है उधर?
चोट ही है।
ये मौसमी का पेड़ है, इस पर कुछ नहीं आता और वो भरा रहता है, जबकि इससे बहुत छोटा है वो। तो Guys tata bye bye good bye, next vlog में मिलते हैं आपसे। आज तो गर्मी के मारे हालत ख़राब हो रखी है।
बनाएँगे शरबत।